ये देखिए मैंने यहाँ पर 21 फंदे लिए हैं, 20 फंदे 10 के मल्टीपल से लिए हैं, यानी कि दो बार दस दस फंदे लिए हैं तो 20 फंदे हो गए, प्लस एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए लिया है तो 21 फंदे हो गए। और अभी तक हमने इसकी कोई भी रॉ नहीं निकाली है। आप नीचे से जो भी बॉर्डर बनाना चाहें वो बना सकते हैं। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप दस दस के मल्टीपल से फंदे लेंगे, प्लस एक फंदा एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। पहली रॉ है और सीधी साइड है। तो देखिए ए स्टिच सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे और इस सारी रॉ को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। सीधी रॉ है और पहली रॉ है सीधी साइड, सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। ए स्टिच सीधा बुन लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है। दूसरी रॉ रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। तो हर बार इसकी रॉन्ग साइड उल्टे उल्टे फंदों के साथ ही बनाएंगे। अब देखिए तीसरी रॉ है और सीधी साइड है। एज स्लिप करेंगे और फिर से इस सारी रॉ को उल्टे फंदों के साथ ही बुनेंगे। एज सीधा बुन लेंगे। तीसरी रॉ कंप्लीट हो गई है। चौथी रॉ रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे।
स्टिच उल्टा। अब देखिए ये हमारी पांचवी रो है और सीधी साइड है। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सी जाई डाली, एक फंदा सीधा जाई डाली, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे। ये दस फंदों का पैटर्न है, दो चार छः आठ दस। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो एक बार फिर से देखिए, दो फंदे सीधे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। अब ये हमारी सिक्स रो है और रॉन्ग साइड है। इस रो में फिर से सारे फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे। सातवीं रो, सेवन्थ रो, सीधी साइड, एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, एक दो।
ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, तीन फंदे सीधे जाई डाली, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे बुने। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे तो फिर से देखिए एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, एक दो। तो देखिए सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। नौवीं रो है और सीधी साइड है। एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुना, जाई डाली, पांच फंदे सीधे, जाई डाली, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा बुना। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे। तो फिर से देखिए आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा। तो देखिए नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे।
तो देखिए टेंथ रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे तो आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू टेन रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ कार्डिगन में, लेडीज़ जैकेट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के स्वेटर में, फ्रॉक में। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए कि आपको हमारे पैटर्न्स कैसे लगते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस और पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से हाजिर होते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न लेकर। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।